तो हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। तो आप मेरे पीछे देख पा रहे होगे, मैंने अभी बनाया है एक घर, जो कि मैंने पहले एपिसोड में आपको दिखाया था, वो उसको मैंने इस तरह कंप्लीट कर लिया है। तो आपको ये घर कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना। अगर आप इस घर को बनाने सीखना चाहते हो तो कमेंट डाउन करके मुझे बता देना, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगी। तो आ, आपको यहाँ पे मैं कुछ देख सकते हो, मैं आपको अपना एक माइनिंग एरिया दिखा देती हूँ। सिंपली आप, मैंने यहाँ पे एक लैडर लगाया हुआ है। चलिए नीचे चलते हैं। यहाँ पे भी कुछ नीचे जाकर कोई फ़ायदा नहीं है, तो अभी मैंने इस एरिया तक आपको लाया, इसके ऊपर चलते हैं। तो पहले हम यहाँ पे आज फार्मिंग करने वाले हैं, तो उसके लिए कुछ जो सामग्री या फिर इक्विपमेंट चाहिए होगा उसको मुझे बनाना होगा। तो मेरे पास कुछ आयरन थी जिसे मैंने ऑफलाइन ही माइनिंग करके जमा किया है। तो एट एट आयरन है मेरे पास, तो जिसे मैं एक बकेट बना लेती हूँ, क्योंकि फार्मिंग के लिए वाटर लाना होगा। वाटर तो बकेट की ज़रूरत पड़ेगी, बिना वाटर के तो फार्मिंग होगी नहीं। तो और हमें एक हो बनाना होगा जिससे कि खेत को जोता जाता है, अदरवाइज़ वहाँ पे सीड्स नहीं उगेंगे। तो इसलिए हमें एक हो बनाना होगा। तो देख सकते हो मेरे पीछे हो बनाने का एक स्टिक को आप ऐसे स्टिक इकट्ठा कर सकते हो और इस तरह ब्लैंक और स्टिक रख के आप एक हो को प्राप्त कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। तो ये हो आपको मिल गया। तो गाइस अब हम चलते हैं बाहर अपने farm को बनाने की ओर। तो यहाँ पे हम बनाएंगे अपना farm. तो इस एरिया को घर के पास ही बनाएंगे ताकि अच्छा रहेगा, देखने में भी सुंदर लगेगा। तो यहाँ एक ब्लॉक और ये दो ब्लॉक, तीन, चार, चार ब्लॉक का एरिया लेंगे गाइस। यहाँ पे हम लोग पानी डालेंगे और इसके साइड में हम लोग फार्मिंग करेंगे। तो ये हो गया एरिया। फिर एक लाइन या दो लाइन छोड़ेंगे, दो रो छोड़ेंगे, उसके बाद यहाँ पे भी चार, फोर बाय फोर का एक ब्लॉक का एरिया हम लोग यहाँ पे माइन कर देते हैं। तो ये देख सकते हो यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक और ब्लॉक टूटेगा, हाँ चार चार हो गया, बीच में दो एरिया छूटा हुआ है ताकि यहाँ पे हम फिर हो से इसकी जुताई करके यहाँ पे सीड्स लगा सकें। चलिए पानी लेके आते हैं। और यहाँ पे मैंने घर बनाया था गाइस, क्योंकि यहाँ पे वाटर का इन्फिनिटी सोर्स पहले से ही मौजूद है, तो मुझे इन्फिनिटी सोर्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से हम वाटर लेके आके आराम से कोई भी अगर पानी की ज़रूरत होगी तो हम यहीं से पूरा कर लेंगे। तो हम एक बकेट वाटर लेके आते हैं और इसमें पहले डाल देते हैं फर्स्ट लाइन में। फर्स्ट लाइन में मैंने डाल दिया। अब चलिए फिर से एक बार वाटर लाने चलते हैं ताकि पानी को वहाँ पे दोनों जगह पे हमें डालना होगा एक एक बकेट। तो यहाँ पे बगल में ही है मेरे घर का, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से चलते हैं। यहाँ पे वाटर को ले लिया है हमने। अब चलते हैं सेकेंड रो पे पानी को डालने के लिए। तो यहाँ पे फर्स्ट रो पे डाल दिया, अब सेकेंड रो पे डाल देंगे गाइस। आप देख सकते हो ये पूरा हो चुका है कंप्लीट। अब हम हो लेंगे वुडन हो और यहाँ खेत की जुताई करेंगे। देख सकते हो इसमें दो दो इंच मैंने जो गैप छोड़ा था उसमें मैंने हो से खुदाई कर ली। इधर भी दो का एरिया लेंगे, इधर भी हम लोग हो से इसकी जुताई कर देंगे खेत की, इधर भी दो बाय दो की। तो ये हुआ हमारा farm की चौड़ाई और बीच में वाटर का जो सोर्स है वो डाल दिया है। अब चलते हैं हम अपने घर के अंदर और सीड्स लेके आते हैं ताकि वो हमारा फार्मिंग हो सके। तो पहले हम यहाँ चलते हैं, मेरे क्रेट में यहाँ पे है सीड्स ले लिया है हमने, चले बाहर चलते हैं। अब हम इसे सीड्स को बोएंगे अपने खेत में ताकि वो उग जाए जल्दी जल्दी। तो यहाँ हमने सीड्स को इस तरह आपको लगा देना है अपने Farm में। मैंने जैसे लगा दिया है यहाँ पे सारी। और यहाँ देखिए खेत को अगर मैंने बीच में पानी दिया है तो उससे ये उपजाऊ होने लगा है, ताकि देख सकते हो आपको दिख रहा होगा ये तुरंत ही उग जाएगा आराम से अगर पानी दे दिया है तो। अब चलते हैं फिर से घर की ओर। और, और यहाँ देख सकते हो पहले मैं, मुझे यहाँ पे एक और काम करना होगा। पहले चलते हैं घर की ओर और, वहाँ पे हम वुड के कुछ स्लैब्स को बनाएंगे ताकि वो जो वाटर था ना गाइस वो उस पर हम गिरे नहीं, और वो अगर वो जो फसल हमारी उग जाएगी उसके बाद अगर हम उसे काटेंगे तो वो फिर पानी में ना गिर जाए, इसीलिए हम इसे स्लैब्स में कन्वर्ट कर दिया है मैंने। ये देखो मेरे पास बारह स्लैब है। चलो बाहर चलते हैं। अब इस स्लैब को हम पानी, इस स्लैब से पानी को ढक देंगे। देखो यहाँ पे one two three four and five, यहाँ पे मैंने स्लैब को ढक दिया। इस साइड भी यही काम करेंगे, two three four and five. इस तरह आपको ढक देना है ताकि आप पानी में गिरो नहीं और कोई भी आपका सामान पानी में ना गिरे। तो ये था हमारा आज का फार्मिंग, कैसा लगा आपको? चलिए अंदर चलते हैं। अब हम कुछ औजार बनाएंगे, जैसे कि स्वॉर्ड, स्वॉर्ड बनाएंगे और शील्ड बनाएंगे गाइस। स्वॉर्ड और शील्ड, मेरे पास आयरन बचा हुआ है तो इससे हम आ, एक स्वॉर्ड बना लेंगे। देख लिख सकते हो गाइस, आयरन की एक स्वॉर्ड बना देंगे। उसके बाद अब हम एक शील्ड बनाते हैं। इस तरह आपको रखना है और दो गो आयरन रखेंगे तो आपको शील्ड मिल जाएगा। तो चलिए इन्वेंट्री में चलते हैं और शील्ड को इक्विप कर लेते हैं। तो मैंने शील्ड को इक्विप कर लिया है और ये रहा हमारा आयरन का स्वॉर्ड। तो आज का हमारा वीडियो इतना ही था। नेक्स्ट एपिसोड में आपसे मिलते हैं गाइस बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर। I hope आपको वीडियो पसंद आए और ये Farm भी आपको बहुत ही पसंद आया होगा। तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना subscribe, और इसमें मैं ऑफलाइन वर्क करके और भी सुंदर बना दूंगी नेक्स्ट एपिसोड में।